Hello friends, welcome to SirfStudy. आप सभी का स्वागत है आपकी अपनी सिर्फ स्टडी फैमिली में। आज के स्पेशल वीडियो के अंदर हम डिस्कस करने जा रहे हैं 15 parts of human body that will disappear in the future. मानव शरीर के वो 15 अंग जो भविष्य में गायब हो जाएंगे। स्टार्टिंग करेंगे बिल्कुल बेस से। जब मनुष्य अस्तित्व में आया, आज से लगभग 30,000 ईसा पूर्व से लेके आज के आधुनिक मनुष्य तक, जब म-, जब हमारा मानव खाद्य संग्राहक था तब से लेके आज के मनुष्य तक जब मनुष्य हमारा धन संग्राहक है, तब तक डिस्कस करेंगे। इसके अंदर हम देखेंगे डार्विन्स की दो book, the descent of man और the theory of natural selection के अकॉर्डिंग वो 15 पार्ट्स जो इन फ्यूचर हमारे गायब हो जाएंगे। ठीक है, वो हम चाहे मेल्स के हों या फिर फीमेल के, वो इस वीडियो के अंदर हम डिस्कस करेंगे। पहले हम क्विक रिव्यू देख लेते हैं उन 15 पार्ट्स का जो हमारे in future after some generation disappear होने वाले हैं। ठीक है, उसमें हमारा पहला पार्ट है BODY HAIR, शरीर के बाल। मोस्ट ऑफ द हेयर हमारी बॉडी के अंदर है, उनका कोई यूज नहीं है। ठीक है, लेकिन कुछ हेयर हैं जो हमारे अपोजिट सेक्स को अट्रैक्ट करने के काम आते हैं, या फिर हम बोल सकते हैं उन बालों का यूज हमारे जो स्वेट है, पसीने को रोकने के काम आते हैं। जैसे पलक की बा-, बात करें हम, आईब्रो की बात करें तो वो हो गए। लेकिन उसके अलावा जो हमारे बाल हैं उनका अभी कोई यूज नहीं है। ठीक है, हमारे पूर्वज के टाइम पे जब हमारा प्राचीन मानव था उसके लिए वो यूजफुल थे, क्योंकि वो उन्हें जो डिफरेंट टाइप की वेदर कंडीशन है उनसे प्रोटेक्ट करते थे। लेकिन आज का मनुष्य क्योंकि वो डिफरेंट टाइप के क्लोथ्स पर डिपेंड है, ठीक है, स्वेटर, जर्सी वगैरह वगैरह पहनने स्टार्ट कर दिए हैं, तो इसका मतलब वो जो बाल है बॉडी के मोस्ट ऑफ द हेयर्स का हमारा कोई फंक्शन नहीं रहा। ठीक है, उसके बाद सेकंड पार्ट देखेंगे हम PARANASAL SINUSES। ठीक है, मतलब कि जो हमारा सर है उसे हल्का करने के अलावा इसका क्या यूज है वो तो हम भी नहीं जानते। ठीक है, उसके बाद थर्ड देखेंगे हम इसके अंदर बाहरी कान, जो हमारा EXTRINSIC EAR MUSCLES है उसके बारे में देखेंगे, जो कि हमारा जानवरों के अंदर पाया जाता था दूर की आवाज सुनने के लिए, या फिर वो हमारा इंडिपेंडेंटली अपने कान को क्या कर लेते, मूव, उसका मूवमेंट कर लेते। ठीक है, कुछ मनुष्य भी हैं ऐसे जो ये काम कर पाते हैं। ठीक है, वो भी डिस्कस करेंगे हम वीडियो में। उसके बाद नेक्स्ट है हमारा WISDOM TEETH, अक्खल दाढ़। ठीक है, डिफरेंट डिफरेंट के टीथ आपने देखे होंगे, लेकिन जो हमारे जेन्युइन टीथ हैं वो हम जानते हैं 32 होते हैं। लेकिन कभी-कभी 25 की एज के बाद आज के जो मॉडर्न ह्यूमन बीइंग है उसके अंदर भी एक पेयर आता है हमारा दांतों का, जिसे हम बोलते हैं अक्कल दाढ़, WISDOM TEETH। ये हमारा जो प्राचीन मानव था उसके अंदर पाए जाते थे, क्योंकि 15 साल की एज के बाद आया करते थे। ठीक है, क्योंकि उन्हें बहुत हार्ड चीजें चबानी पड़ती थी। ठीक है, लेकिन आज के मनुष्य में वो चीजें रिप्लेस कर दी हैं हमारे चाकू छुरी इन्होंने। ठीक है, तो इसका कोई यूज नहीं रहा। जैसे कि हम जानते हैं कितने टीथ होते हैं हमारे, वो फॉर्मूला भी देखा होगा आपने, टीथ फॉर्मूला 2123। ठीक है, तो कितने होते हैं हमारे 32। उसके अंदर भी जो हमारे सामने वाले दांत होते हैं जो हम जब हंसते हैं तब दिखाई देते हैं, उन्हें बोलते हैं हम इंसीजर। जो हाथी के दांत दिखाई देते हैं हमें, वो भी इंसीजर का ही टाइप है। ठीक है, उसके बाद नेक्स्ट है हमारा कैनाइन, फिर कैनाइन के बाद प्रीमोलर, मोलर, ये डिफरेंट डिफरेंट टाइप के टीथ हैं और ये कितने होते हैं? 32। तो जो एक्स्ट्रा पेयर आता है हमारा 25 की एज के बाद, जो हमारा आधुनिक मानव है उसमें, ठीक है, तो वो उसे बोलते हैं हम अक्खल दाढ़, WISDOM TEETH, ठीक है। तो यदि बात करें इस पूरी लिस्ट के अंदर जो सबसे पहले हमारा कोई भी बॉडी का पार्ट डिसअपियर होने वाला है वो यही है हमारी अक्खल दाढ़, WISDOM TEETH, ठीक है। उसके बाद नेक्स्ट पार्ट डिस्कस करेंगे हम इसके अंदर NECK RIB, गर्दन की पसली, ठीक है। गर्दन की पसली के बाद हमारा नेक्स्ट पार्ट होगा PALMARIS मांसपेशी, या बोल सकते हैं PALMARIS MUSCLES, ठीक है, जो कि पहले हमारा हैंगिंग के लिए, क्लाइंबिंग के लिए हमारा जो प्राचीन मनुष्य है वो यूज किया करता होगा, लेकिन आज इसकी कोई रिक्वायरमेंट नहीं है, ठीक है। जो मार्शल आर्ट वगैरह करते हैं, ठीक है, उनके लिए रिक्वायरमेंट है, वो देखेंगे हम वीडियो के अंदर। उसके बाद नेक्स्ट पार्ट होगा हमारा MALE NIPPLE, नर निप्पल, ठीक है। तो उसके बाद नेक्स्ट पार्ट होगा हमारा अरेक्टर पिली पेशी, ठीक है, जिसे हम फर बोलते हैं या बोलते हैं हम, यदि डोमेस्टिक लैंग्वेज में बात करें तो इसे बोलते हैं हम रोंगटे, ठीक है। तो इसके बारे में भी डिस्कस करेंगे, ये भी एक टाइप की मसल्स है। उसके बाद जैसे कि हम जानते हैं बहुत ज्यादा पेन होता है APPENDIX का, अनुबंध बोलते हैं उसे, ठीक है, तो उसके बाद इसे डिस्कस करेंगे, ठीक है, वो भी हमारे इन 15 पार्ट्स के अंदर ही आएगा। उसके बाद जो हमारी THIRTEENTH RIB है, जो कि चिंपैंजी वगैरह में पाई जाती है, या कुछ, कुछ परसेंट हमारे ह्यूमन बीइंग भी हैं जिनके अंदर आज भी मॉडर्न ह्यूमन बीइंग के अंदर भी ये THIRTEENTH RIB पाई जाती है, ठीक है। उसके बाद बात करें हम टोटल रिब, जैसा कि हम जानते हैं 12 रिब पेयर होती हैं हमारे अंदर, ठीक है, जो हमारा मॉडर्न ह्यूमन बीइंग है उसके अंदर, ठीक है। उसके बाद हमारा नेक्स्ट पार्ट होगा COCCYX, ठीक है, ये कोई एल्बम नहीं है, ठीक है, ये है हमारी, इसे दूसरा नाम भी है इसका, जैसे कि हम जानते हैं टेलबोन, ठीक है, तो टेलबोन के बारे में डिस्कस करेंगे। उसके बाद बात करें, मतलब कि एक तरीके से आप बोल सकते हो ये जो टेलबोन है ये एक तरीके से अवशेषी पार्ट है हमारी। जब जैसा कि हम जानते हैं पहला जो ह्यूमन बीइंग था हमारा उसके पूंछ हुआ करती थी, तो उसका ये अवशेषी भाग है, ठीक है। उसके बाद हम नेक्स्ट पार्ट डिस्कस करेंगे हमारी तीसरी पलक। कभी-कभी हमारे, हमारे आंख में कचरा वगैरह गिर जाता है तो तब हम उसे मीनने के बाद साइड से निकाल देते हैं ना, तो वो जो साइड वाला पोर्शन था पहले थोड़ा बड़ा हुआ करता था, लेकिन अब जैसे जैसे मानव इवैल्यूट होता जा, जा रहा है तो ये छोटा होता चला जा रहा है। इसके बारे में हम डिस्कस करेंगे, इसे हम तीसरी पलक के नाम से जानते हैं, ठीक है। उसके बाद हमारा नेक्स्ट पार्ट होगा DARWIN'S POINT, ठीक है। तो DARWIN'S POINT है, ये जो डार्विन बिंदु है ये जो जानवर मनुष्य में हुआ करता था दूर की आवाज, जो, जो वॉइस है हमारी उसे सुनने के लिए, लेकिन आज क्योंकि हम ईयर मफ का यूज कर रहे हैं, ईयरफोन्स का यूज कर रहे हैं, तो आधुनिक मानव के पास इसकी कोई रिक्वायरमेंट नहीं है। तो ये भी हमारा क्या हो जाएगा in future after some generations disappear होने वाला है, ठीक है। उसके बाद नेक्स्ट पार्ट हम डिस्कस करने जा रहे हैं SUBCLAVIUS MUSCLES, जो कि हमारी क्लेविकल बोन है ना, ब्यूटी बोन, उसके पास पाई जाती है ये मसल्स, ठीक है, हमारी रिब से लेके और हमारे शोल्डर तक, ठीक है। उसके बाद नेक्स्ट पार्ट है हमारा, और इस वीडियो का लास्ट पार्ट भी होगा, वो है टोज, मतलब कि पैर की उंगलियां, क्योंकि अब हमारा जो वेट है वो शिफ्ट होता जा रहा है इनवर्ड, ठीक है, इस वजह से इन फ्यूचर ये भी क्या हो जाएंगे हमारे गायब हो जाएंगे, डिसअपियर हो जाएंगे। ठीक है, तो ये 15 पार्ट है जो हम इस वीडियो के अंदर डिटेल में डिस्कस करेंगे। ठीक है, तो आइए शुरू करते हैं वीडियो। ठीक है, अब बात करें हम बिल्कुल स्टार्टिंग से। जैसा कि हम जानते हैं जो यूनिवर्स की स्टार्टिंग है, यूनिवर्स की स्टार्टिंग कहां से हुई है? आज से 13.8 बिलियन ईयर्स एगो, जब हमारा बिग बैंग हुआ था, जो हमारा महाविस्फोट का सिद्धांत है उसके अकॉर्डिंग देखें तो आज से 13.8 बिलियन वर्ष पहले हमारा यूनिवर्स, जो हमारा ब्रह्मांड है, वो अस्तित्व में आया। जैसा कि हम जानते हैं ब्रह्मांड क्या है, सह अस्तित्व है किसका? हमारे स्थान, द्रव, ऊर्जा और समय का। मतलब कि यदि सिंपल भाषा में बोले, the universe is the whole existence of all space, matter, energy and time. और जैसा कि हम जानते हैं यूनिवर्स बहुत ज्यादा, बहुत ही ज्यादा वास्ट है। ठीक है, मतलब कि आज भी इतना वास्ट है कि अनइमेजिनेबल है, हम सोच भी नहीं सकते इतना वास्ट है। और आज भी यूनिवर्स में जो हमारा एक्सपेंडिशन है वो हो रहा है, मतलब कि उसका प्रसार अभी भी हो रहा है, जब से लेकर आज तक भी हो रहा है। ठीक है, तो ये क्या है, ये तो हमारी बिग बैंग थ्योरी के अकॉर्डिंग हम जानते हैं। ठीक है, तो यूनिवर्स में चाहे वो कोई भी चीज हो, हमारा यूनिवर्स हो या सुपर क्लस्टर, क्लस्टर या हमारी मिल्की वे हो या हमारा सोलर सिस्टम, बात करें हमारे nebula, star, planet, dwarf planet, moon, asteroid, comets, human being, animals, plants, सबके अंदर हमारा इवोल्यूशन हो रहा है। मतलब कि जो हमारा क्रमागत विकास है वो अपने अपने लेवल पर हो रहा है। जैसे बात करें हम हमारे मनुष्य के अंदर भी, जैसे मान लिया पहले हम बोलते हैं ना, कभी-कभी हमने सुना है कि जो हमारा विकास हुआ है वो हमारे जो पूर्वज रहे हैं वो चिंपैंजी, गोरिल्ला और मंकी रहे हैं। ठीक है, वो हमारे, लेकिन ये एक तरीके से मिथ है, क्योंकि हो सकता है कि हम एक ही शाखा की, एक ही तने की दो शाखा रही हो, लेकिन एक शाखा एक लेफ्ट विंग हो गई, दूसरी शाखा हमारी राइट विंग हो गई। जो हमारे चिंपैंजी, गोरिल्ला, मंकी है वो अपने लेवल पे उनके अंदर इवोल्यूशन हुआ, उनके अंदर क्रमागत विकास हुआ। ठीक है, और हमारे अंदर अपने लेवल पे हुआ, इंडिविजुअल लेवल पे। ठीक है, तो कह सकते हैं हम कि ये गोरिल्ला, मंकी, चिंपैंजी हमारे कजिन रहे हों, लेकिन ये कहना थोड़ा गलत होगा कि ये हमारे पूर्वज हैं। ऐसा हो सकता है कि हमारे पूर्वज के पूर्वज के पूर्वज के पूर्वज डॉटेड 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 और उनके पूर्वज के पूर्वज के पूर्वज के पूर्वज के पूर्वज डॉटेड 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 सेम रहे हों, मतलब कि एक ही तने से ये दो शाखाएं फूटी हों, लेकिन ये कहना गलत है कि ये हमारे पूर्वज थे। ठीक है, और यदि बात करें, जैसे कि बात करें ये चीजें कैसे एक तरीके से, जैसे हमने कभी जो हमारी एनसीईआरटी है उसके अंदर आपने पढ़ा होगा कि डार्विन ने एक थ्योरी दी थी, the theory of natural selection के नाम से हम उसे जानते हैं, या बोल सकते हैं उस बुक का नाम था द ओरिजिन ऑफ स्पेसीज। ठीक है, 1859 के करीब दी थी। ठीक है, उसमें सर्वाइवल ऑफ फिटनेस के बारे में जिक्र किया था डार्विन ने। ठीक है, तो उसके अंदर भी हमने देखा था कि कैसे चीजें वेरिएशन आते हैं चीजों में। ठीक है, न्यू स्पीसीज कैसे डेवलप होती हैं, तो उसके अंदर भी देखा था। जैसे बात करें हम डार्विन ने लगभग अब से अब से 1831 से लेके 1836 तक पाँच साल तक हमारा जो गैलापागोस आइलैंड है इक्वाडोर में, वहाँ पे स्टडी की थी हमारे एनिमल्स पे भी और हमारे प्लांट्स पे भी, कैसे वो, कैसे उनके अंदर इवोल्यूशन हो रहा है, कैसे उनका क्रमागत विकास हो रहा है, उस पर स्टडी की थी। उसके बाद उन्होंने ये बुक लिखी थी द ओरिजिन ऑफ स्पीसीज, मतलब कि जिसे डिफरेंट नाम से भी जानते हैं, मतलब कि यदि बात करें आज जिस, जिस नाम से वो बुक पब्लिश होती है, ठीक है, या हम जानते हैं उसे, तो वो पूरा नाम की बात करें तो वो था the origin of species by means of natural selection, या इसे ही हम बोलते हैं सर्वाइवल ऑफ फिटनेस, ठीक है। कैसे कोई नई नई स्पीसीज आती हैं, कुछ बॉडी के पार्ट होते हैं हमारे जो यूजलेस होते हैं, कुछ बॉडी के पार्ट हमारे यूजफुल होते हैं, तो धीरे धीरे जो यूजलेस पार्ट हैं वो हमारे डिसअपियर होते चले जाते हैं और जो यूजफुल है वो इवैल्यूट होते चले जाते हैं, ठीक है। तो यही चीज इन्होंने उस बुक के अंदर मेंशन की थी, ठीक है। आपने बायोलॉजी की बुक में ये सब पढ़ा होगा, ठीक है। जैसे बात करें हम, अब ये मिथ कैसे है कि मान लिया ये दोनों जैसे टेरेस्ट्रियल और जो हमारे एक्वेटिक एनिमल है उनके बीच में कैसे रिलेशन है। जैसे बात करें हम एक छोटा सा एग्जाम्पल लेते हैं व्हेल मछली का, ठीक है। तो उसके क्या होते हैं, सारी मछलियां गलफड़े जो गिल्स हैं उनकी सहायता से क्या लेती हैं, हमारी श्वसन की क्रिया करती हैं। लेकिन व्हेल के साथ ऐसा है नहीं, क्योंकि वो स्तनधारी है, मैमल्स है, ठीक है, उसे बाहर आना पड़ता है सांस लेने के लिए। लेकिन इससे हमें यह जानकारी मिलती है कि कभी इनके पुरखे, मतलब कि जो इनकी जनरेशन है, अपर जनरेशन, वो टेरेस्ट्रियल एनिमल रही होंगी, ठीक है। फिर धीरे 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 इन्होंने जो हमारा एक्वेटिक एनिमल है उसकी तरह हमने हमारा सर्वाइव करना स्टार्ट कर दिया होगा, ठीक है। जो इनके अवशेषी पार्ट हैं, जैसे कि पैर हुए, क्योंकि जब ये टेरेस्ट्रियल पर रहे होंगे उस टाइम पे ये चलते होंगे, तो वो जो अवशेषी अंग है वो धीरे धीरे डिसअपियर हो गए होंगे, ठीक है। सेम चीज हम देखते हैं, जैसे मान लिया हम हैन की बात करें, मुर्गी की बात करें, मुर्गा मुर्गी की बात करें, तो ये क्या है, कभी इनके पूर्वज के पूर्वज के पूर्वज उड़ते होंगे, जैसे आम पक्षी हमारे उड़ते हैं, लेकिन क्योंकि धीरे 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 उन्होंने जमीनों पर निवास करना स्टार्ट कर दिया, खाना पीना सब इनका यही हुआ, तो धीरे धीरे एक तरीके से इनके जो पंख हैं वो आज अवशेषी बनकर रह गए हैं, मतलब उनका इतना यूज नहीं है क्योंकि उड़ने के लिए यूज करते नहीं है, यहाँ से वहां, बस वहां से यहाँ, थोड़ा बहुत उड़ने के लिए उनका यूज करते हैं, ठीक है। तो इससे हमें पता चलता है कि क्या हुआ होगा, इवोल्यूशन हुआ होगा धीरे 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 धीरे, ठीक है। तो जैसे यहाँ पे इवोल्यूशन हुआ है, वैसे जब स्टार्टिंग हुई थी तब से लेके जब 3.8 बिलियन ईयर्स एगो आज से जब हमारा पहला लिविंग ऑर्गेनिज्म अस्तित्व में आया था, तब से लेके आज तक जब हमारा ती, आज से तीस हजार ईसा पूर्व जब पहला जो ह्यूमनॉइड है वो अस्तित्व में आया, ठीक है, और आज जो हमारा मॉडर्न ह्यूमन बीइंग है तब तक हमारा इवोल्यूशन जो हमारा क्रमागत विकास है वो हो रहा है, ठीक है। यदि बात करें ह्यूमन बीइंग की, पहले ह्यूमन बीइंग क्या थे, पहले के ह्यूमन बीइंग क्या थे हमारे खाद्य संग्राहक, मतलब कि वो शिकार करते थे, कच्चा मांस खाया करते थे, ठीक है। फिर धीरे धीरे पहले स्टोन एज, फिर उसके बाद स्टोन एज के बाद हमारी आ जाएगी कॉपर एज, कॉपर एज के बाद हमारी ब्रॉन्ज एज, ब्रॉन्ज एज के बाद आप जानते हो इंडस वैली सिविलाइजेशन, सिंधु घाटी सभ्यता, तो वहां तक तो हमारा जो इंसान है वो मॉडर्न ह्यूमन बीइंग हो चुका था, ठीक है। फिर उसके बाद यदि बात करें हम ह्यूमन बीइंग के अस्तित्व की, तो आज से लगभग दो से पांच मिलियन ईयर से एगो हमारा ह्यूमन बीइंग, जो हमारा प्राचीन ह्यूमन बीइंग है वो हमारा अस्तित्व में आया था, ठीक है। तब से लेके और आज तक जब इंसान खाद्य संग्राहक था, तब से लेके आज जब मनुष्य हमारा धन संग्राहक है, क्या करता है, धन का संचय, ठीक है। तो धन का संचय करने तक का जो इवोल्यूशन है, जो क्रमागत विकास है, वो हमारा इसी तरीके से हुआ है इवोल्यूशन। वो कह सकते हैं हम एनिमल्स के लेवल पे, इंडिविजुअल लेवल पे अलग हुआ है, ह्यूमन बीइंग के लेवल पे अलग हुआ है विकास, लेकिन विकास सबके साथ हुआ है, इवोल्यूशन सबके साथ हुआ है, ठीक है। यदि बात करें मतलब कि यहाँ पे मैं जो हमारा धन संचय है, मतलब कि धन संग्राहक के लिए ऐसा नहीं है वो गलत है, ठीक है, क्योंकि पैसा हमें जो आज का ह्यूमन बीइंग है उसके लिए बहुत जरूरी थिंग्स है, मतलब कि बिन पैसे के ऐसा तो नहीं है इंसान मर जाएगा, लेकिन आगे आगे खुद को सबसे आगे रखने के लिए उसे धन की जरूरत होती है। जैसे कि दुनिया के सबसे रिचेस्ट पर्सन जो लगभग तेईस से तेईस में से उन्नीस बार रिचेस्ट पर्सन रहे हैं पूरी दुनिया के, उनका एक कोट्स है, ठीक है, when you have money in your hand only you forget who are you. मतलब कि जब आपके हाथ में पैसा होता है तो सिर्फ आप भूलते हो कि आप कौन हो, लेकिन but when you don't have any money in your hand then whole world forget who are you. मतलब कि जब आपके पास पैसा नहीं है तो पूरी दुनिया भूल जाएगी आप कौन हो। इसलिए इतना तो क्लियर है कि धन जरूरी है मनुष्य के लिए, ठीक है। तो वो उस, उसके लिए ये नहीं है कि हम उस चीज को, क्योंकि बस इतना है कि avoid spending money which does not contribute in your success, मतलब कि उन चीजों पे धन का जो स्पेंडिंग है, खर्चा करना बंद कर दो जो आपकी सक्सेस में कंट्रीब्यूट नहीं करते, बस इतना चाहेंगे हम तो, ठीक है। यदि बात करें इसी को आगे बढ़ाते हैं, ठीक है, I think you are getting my point, what am I exactly wanna make understand you, so I hope so, go ahead, ठीक है। बात करते हैं आगे, यदि स्टार्टिंग से देखें हम तो जो हमारे चार्ल्स डार्विन है, उन्होंने जैसे हमारी ये बुक लिखी थी नेचुरल सिलेक्शन, ठीक है, उनकी एक और बुक है जिसके अकॉर्डिंग हम आज के जो 15 पार्ट्स हैं जिन्हें हम डिस्कस करने जा रहे हैं वो सारे हमने उसी से लिए हैं। उस बुक का नाम है द डिसेंट ऑफ मैन, या कह सकते हैं डिसेंट ऑफ मैन, किसकी है, चार्ल्स डार्विन की, ठीक है। इसके अंदर इन्होंने क्या मेंशन किया है, इन्होंने मेंशन किया है बॉडी के वो पार्ट जो यूजलेस हैं, मतलब कि बेकार हैं, और नियरली यूजलेस, यूजलेस मतलब कि लगभग बेकार है, उन्हें डिस्कस किया है इस बुक के अंदर, ठीक है। और उसी के बेस पे हम आज के जो 15 पार्ट्स हैं जो in future after some generations गायब होने वाले हैं उन्हें हम डिस्कस करेंगे, ठीक है। तो यदि उन पार्ट्स को हम स्टार्ट करते हैं तो हमारा फिफ्टींथ जो पार्ट है बॉडी का जो इन फ्यूचर डिसअपियर हो जाएगा वो है BODY HAIR, मतलब कि हमारे शरीर के बाल, ठीक है। जैसे कि हम देख सकते हैं कि मोस्ट ऑफ द हेयर्स हमारी बॉडी के अंदर यूजलेस हैं, मतलब कि उनका कोई फंक्शन नहीं है, ठीक है। लेकिन कुछ बाल हमारे हैं ठीक है, जिनका हमारी बॉडी में यूज है। जैसे कि हम आईब्रो की बात करें, ठीक है, जैसा कि यहाँ मेंशन देख सकते हो, BODY HAIR use to protect the human from the severe weather condition. मतलब कि यदि हम प्राचीन मानव की बात करें तो प्राचीन मानव के बाल हुआ करते थे पूरे शरीर पे, इस वजह से क्योंकि उसे डिफरेंट डिफरेंट टाइप की जो वेदर कंडीशन है उनसे बचने के लिए, उनसे प्रोटेक्ट करने के लिए बालों की जरूरत होती थी। लेकिन फिर धीरे धीरे जो मनुष्य है उसने जो लीव्स हैं, पत्तियां हैं पेड़ों की, उन्हें पहनना स्टार्ट किया। उसके बाद जानवरों की खाल, और आज का जो हमारा मॉडर्न ह्यूमन बीइंग है उसका आप जानते हो, डिफरेंट डिफरेंट टाइप के क्लोथ्स, हमारे स्वेटर वगैरह, जैकेट वगैरह हमने पहनने स्टार्ट कर दिए। तो ये जो मोस्ट ऑफ द हेयर्स है उनका हमारी बॉडी के अंदर कोई यूज नहीं रहा अब, ठीक है। तो यही चीज हमने इसके अंदर डाली है कि पहला जो हमने पीछे से स्टार्ट किया है, फिफ्टींथ जो पार्ट है हमारा वो BODY HAIR है, जो आफ्टर सम जनरेशन क्या होने वाला है, डिसअपियर होने वाला है, ठीक है। यदि बात करें हमारी बॉडी के अंदर तो जैसे कि हमने बोला मोस्ट ऑफ द हेयर्स तो ह्यूमन बॉडी के अंदर कोई फंक्शन नहीं है उनका, ठीक है, लेकिन कुछ बाल हमारे, कुछ हेयर ऐसे भी हैं जिनका हमारी बॉडी के अंदर फंक्शन है। जैसे बात करें हम our brows help keep sweat from our eye, मतलब कि जो हमारी आईब्रो हैं उसके जो बाल हैं वो हमारे पसीना, जो हमारा पसीना आता है बॉडी पे, माथे पे जो पसीना आता है उसे आंखों में आने से रोकते हैं, ठीक है। तो ये फंक्शन हुआ, ठीक है। यदि बात करें ये जो आईब्रो के बाल हैं या फेशियल हेयर, सारे फेशियल हेयर की बात करें तो ये जो हमारा अपोजिट सेक्स है, ठीक है, उसे अपनी तरफ अट्रैक्ट करने के भी काम आते हैं। मतलब कि यौन रूप से सामने वाले को जो विपरीत सेक्स का है उसे अपनी तरफ अट्रैक्ट करने के भी काम आते हैं। तो कुछ बाल हमारे फंक्शन रखते हैं, लेकिन मोस्ट ऑफ द हेयर हमारे उनका कोई फंक्शन नहीं है हमारी बॉडी के अंदर, ठीक है। तो हमने देख लिया फिफ्टींथ पार्ट क्या था हमारा हेयर। अब आते हैं हम नेक्स्ट फोर्टींथ पार्ट पे, जो कि हमारा क्या है, हमारा साइनस, मतलब कि परानसल साइनस, ठीक है। तो ये हमारे फेस पे होता है, ठीक है। स्टार्टिंग से बात करें जो मतलब कि इसका वैसे तो कोई यूज है नहीं, मतलब कि शायद सिर को हल्का करने के अलावा इसका, इसका यूज कोई नहीं जानता कि इसका एग्जैक्टली यूज क्या है हमारी बॉडी के अंदर, ठीक है। तो ये भी एक अवशेषी अंग हो जाएगा आफ्टर सम जनरेशन, ठीक है। यदि बात करें इसके अंदर भी, जैसे कि साइनस की बात करें तो फ्रंटल साइनस हो गया, हमारा इथेमॉइडल हो गया, या बात करें हम स्फेनॉइडल साइनस हो गया, या फिर हमारी मैक्सिलरी साइनस, ठीक है। तो ये भी क्या है, बस हमारे सर को हल्का करने के अलावा इनका कोई काम नहीं है, तो ये भी अवशेषी अंग हो जाएंगे कुछ समय बाद, ठीक है, मतलब कि एक तरीके से डिसअपियर हो जाएंगे। तो हमने फोर्टीन पार्ट को भी डिस्कस कर लिया। उसके बाद नेक्स्ट है हमारा थर्टींथ EXTRINSIC EAR MUSCLES, मतलब कि बाहरी कान की मांसपेशियां, ठीक है। तो इसके अंदर क्या है, यदि बात करें इसकी तो कुछ जानवरों में जैसे खरगोश हो गया, ठीक है, कुत्ते, इनके अंदर पाया जाता है। क्या करते हैं ये, ये इंडिपेंडेंटली मूव कर लेते हैं अपने ईयर्स को, ठीक है। कुछ हमारे मनुष्य भी है जिनके अंदर ये प्रॉपर्टी पाई जाती है, ठीक है, लेकिन बहुत ही कम मात्रा में है ऐसे मनुष्य, ठीक है। लेकिन मेनली जो हमारे कुछ एनिमल्स हैं जिनके अंदर ये प्रॉपर्टी है, जैसे हम बात करें हमारा खरगोश हो गया, हमारा डॉग्स कुत्ते हो गए, या बात करें हम बिल्लियां, इनके अंदर ये प्रॉपर्टी पाई जाती है। ये अपने जो कान है उन्हें जो EXTRINSIC साउंड है, ठीक है, उसे सुनने के लिए इसका प्रयोग करते हैं, ठीक है। और उसमें जो हमारे ये इनकी ईयर मसल्स हैं इन्हें मूवमेंट भी प्रोवाइड करते हैं जानवर, ठीक है। कुछ जो पीपल्स हैं वो भी इसे रखते हैं, यही सेम मसल्स, ठीक है।
लेकिन धीरे धीरे क्या हो जाएगा, क्योंकि इसका कोई यूज नहीं है अभी, ठीक है। और वैसे भी हम डिफरेंट डिफरेंट टाइप के जो ईयर मग्स हैं उनका यूज करना स्टार्ट कर दिया है, हमारे ईयरफोन्स का यूज करना स्टार्ट कर दिया है हमने, तो ये क्या हो जाएंगे कुछ समय बाद आफ्टर सम जनरेशन क्या हो जाएंगे, ये भी हमारे डिसअपियर हो जाएंगे। नेक्स्ट पार्ट है हमारा WISDOM TEETH, और मोस्ट इंपॉर्टेंट पार्ट है जो हमारा in future after some generation disappear होने वाला है, अक्कल दाढ़, ठीक है। यदि बात करें हम WISDOM TEETH अक्कल दाढ़ की, तो ये हमारे पूर्वजों में यदि कह सकते हैं हम, अब जो प्राचीन मनुष्य था उसके अंदर ये इसलिए पाए जाते थे क्योंकि ये जैसे हम युवावस्था में आते थे आफ्टर फिफ्टींथ, मतलब कि पंद्रह साल के होने के बाद, तब हमें कच्चा मांस खाना है, बहुत सारी हार्ड थिंग्स हैं जो हमें खानी होती थी, ठीक है, तो उसके लिए इसकी जरूरत होती थी, ठीक है। लेकिन आज के मनुष्य में ना के बराबर मनुष्य में बचे हैं, ठीक है, क्योंकि आज इसका कोई यूज नहीं है, क्योंकि हमारे जो चाकू हैं, चाकू हो गए या फिर डिफरेंट डिफरेंट के औजार हैं डिफरेंट डिफरेंट टाइप के जो आज हम काटने के लिए, कट करने के लिए प्रयोग करते हैं, तो उन्होंने ये इन चीज़ों को क्या कर दिया है, रिप्लेस कर दिया है इन दांतों को। तो ये एक तरीके से हमारी जो अक्कल दाढ़ है वो बेकार दांतों का एक पेयर रहकर बनकर रह गया बस, ठीक है। मतलब कि उम्मीद है हमें कि सबसे पहले इस पूरी लिस्ट में डिसअपियर होने वाले जो अवशेषी अंग होगा वो हमारा अक्कल दाढ़ ही होगा, WISDOM TEETH ही होगा, ठीक है। तो हमने देख लिया WISDOM TEETH, मतलब कि WISDOM TEETH helps in eating hard things in ancient time, primitive humans use it to eat the meat, जैसा कि हमने बताया, ठीक है। उसके बाद देखें इसके अंदर, जैसा कि आप देख सकते हो जो फ्रंट, हमारे फ्रंट के टीथ हैं जिसका हमने फॉर्मूला बताया था, टीथ फॉर्मूला होता है टू वन टू थ्री, ठीक है। उसके अंदर क्या आएंगे, उसके अंदर हमारे सबसे पहले इंसीजर होंगे, उसके बाद हमारे इंसीजर के बाद कैनाइन होंगे जिनसे हम काटते हैं चीजों को, उसके बाद हमारे प्री मोलर, मोलर, ठीक है, ये डिफरेंट डिफरेंट टाइप के हमारे टीथ हैं। टोटल कितने होते हैं जो हमारा मॉडर्न ह्यूमन बीइंग है उसके अंदर थर्टी टू हमारे टीथ पाए जाते हैं। लेकिन एक एक्स्ट्रा पेयर, एक तरीके से बोल सकते हैं हम बेकार दांतों का एक समूह, एक सेट होता है जो हमारा जो हार्ड थिंग्स हैं उन्हें काटने के लिए यूज होता था पहले, लेकिन आज के भी मनुष्य में ये अवशेषी अंग आ जाता है कुछ परसेंटेज में, ठीक है। तो जब ये आता है तो बहुत बहुत पेन होता है, लगभग पच्चीस साल की एज के बाद आता है यदि किसी के अंदर आता है, ठीक है, ठीक है। तो ये जो WISDOM TEETH है ये हमने स्टडी कर लिया, आप देख सकते हो कहाँ पे है इसकी पोजीशन, लोकेशन। उसके बाद देखें तो five percent of the population has a set of these useless teeth, मतलब कि इन बेकार दांतों का समूह लगभग पांच परसेंट पॉपुलेशन में आज भी आता है, ठीक है। लेकिन धीरे धीरे क्या हो जाएगा, ये एक्सटिंक्ट हो जाएगा, मतलब कि ये गायब हो जाएगा और पहला अवशेषी अंग होगा ये जो डिसअपियर होगा, ठीक है। उसके बाद नेक्स्ट पार्ट की बात करें तो नेक्स्ट पार्ट है हमारा इलेवेंथ, वो है NECK RIB, मतलब कि गर्दन की पसली, ठीक है। तो गर्दन की पसली के अंदर देखें तो ये इसकी लोकेशन है, ठीक है, मतलब कि गर्दन की पसली है ये, ठीक है। यदि बात करें जो हमारी गर्भाशय ग्रीवा है उसकी पसीली, पसली है, उसके नीचे एक सेट होगा जो संभवतः कभी सरीसृप जो हमारे रेप्टाइल्स हैं उनमें रहा होगा, उन्हीं से हमारे अंदर आया। लेकिन आज की बात करें तो अभी भी लगभग एक परसेंट से कम आबादी के अंदर ये दिखाई देता है, ठीक है। किसी के अंदर लेफ्ट पाया जाएगा, किसी के अंदर राइट पाया जाएगा, किसी के अंदर दोनों लेफ्ट और राइट दोनों पाए जाएंगे, ठीक है। तो ये क्या है, गर्दन की पसली। तो ये भी क्या हो जाएगा, after some time, after some generation disappear होने वाला है, ठीक है। तो इसकी लोकेशन आप देख सकते हो, मतलब कि ये set of the cervical ribs, ठीक है। जब हमने रिब्स वाला पोर्शन बताया, बताया था, मतलब कि जो हमारा स्केलेटन सिस्टम है उसके अंदर, तो उसके अंदर बताया था सर्विकल्स होती हैं ऊपर। टोटल यदि बात करें जो हमारी जो वर्टिब्रल कॉलम है उसके अंदर यदि बच्चे के अंदर बात करें तो 33 हड्डियां होती हैं, और यदि बात करें एडल्ट तो एडल्ट के अंदर होती हैं हमारी 26, क्योंकि कुछ फ्यूज हो जाती हैं। जैसे आगे देखेंगे हम कोक्सीक्स, तो वो फ्यूज होके एक बन जाती है जिसे हम टेलबोन के नाम से जानते हैं, ठीक है। वो भी आगे जाके इन फ्यूचर क्या हो जाएगी, हमारी डिसअपियर हो जाएगी, वो भी हम देखेंगे, ठीक है। इसकी लोकेशन आपने देख ली। उसके बाद नेक्स्ट है हमारा टेंथ, वो है हमारा PALMARIS MUSCLES, ठीक है, जो, जो कि हम इसके अंदर डिस्कस करेंगे, जो कि पहले जो पहला हमारा मनुष्य हुआ करता था वो क्लाइंबिंग के लिए, हैंगिंग के लिए यूज करता था, लेकिन आज के मनुष्य में इसकी ज़्यादा रिक्वायरमेंट नहीं है। वो बात अलग है जो मार्शल आर्ट वगैरह करते हैं, ठीक है, जो फिजिकली बहुत ज़्यादा वर्क करते हैं उनके लिए इसकी रिक्वायरमेंट है, लेकिन ये ऑलरेडी बहुत मतलब कि most of the human being में डिसअपियर हो चुकी है, ठीक है, ये मांसपेशी, ठीक है। It is already missing in eleven percent of the human today, मतलब कि पहले ही ये ग्यारह परसेंट से ज़्यादा जो हमारे मनुष्य हैं उसके अंदर पहले से ये क्या हो चुकी है, डिसअपियर हो चुकी है। इन फ्यूचर ये पूरी तरीके से डिसअपियर हो जाएगी, ठीक है। किसके लिए यूज होती थी, क्लाइंबिंग के लिए। इसकी लोकेशन देख सकते हो, मतलब कि हमारे हैंड से लेके हमारी कोहनी तक, ठीक है। उसके बाद बात करें हम इसी में तो once it was important for the hanging and climbing, मतलब कि पहले हुआ करती थी चढ़ने के लिए, ठीक है, लटकने के लिए, या कोई भी जो हमारा हाथ से करने वाला वर्क है उसके लिए इसका यूज था, लेकिन आज इसका कोई यूज नहीं है। तो चलते हैं हमारा नेक्स्ट, तो नेक्स्ट है हमारा नाइन्थ वन, वो है हमारा MALE NIPPLES, मतलब कि नर निप्पल, ठीक है। जैसा कि हम जानते हैं, जो यदि बात करें पुरुष निप्पल की, तो पहले क्या होता था, पुरुष और महिलाओं दोनों में निप्पल होते हैं, ठीक है। लेकिन क्योंकि जो हमारा भ्रूण है, मतलब कि जिसे हम भ्रूण बोलते हैं, मतलब कि फीटल, उसके विकास के शुरुआती चरणों में जब वह एक जो एजन्मा चाइल्ड है, मतलब कि अनबॉर्न चाइल्ड है, वो प्रभावी रूप से एक तरीके से सेक्सलेस होता था, मतलब कि विदाउट एनी जेंडर, ठीक है। तो इस प्रकार जो निप्पल है वो पुरुष और महिलाओं दोनों में पाए जाते थे, ठीक है। लेकिन जो हमारे पुरुष हैं, ठीक है, वो जैसा कि मैंने बताया अनबॉर्न चाइल्ड के अंदर ये क्या है, अनबॉर्न चाइल्ड होता है वो सेक्सलेस होता है विदाउट एनी जेंडर, ठीक है। लेकिन जो हमारे यदि बात करें हम पुरुषों के अंदर, तो पुरुषों के अंदर आमतौर पर जो स्तनपान की प्रक्रिया है वो नहीं होती, क्योंकि उनके अंदर जो प्रोलैक्टिन है उसका आवश्यक स्तर नहीं पाया जाता, ठीक है। इस वजह से स्तनपान का काम कौन कराती है, हमारी महिलाएं कराती हैं। तो लेकिन फ्यू-, फ्यूचर में, इन फ्यूचर जो पुरुषों के निप्पल हैं वो भी क्या हो जाएंगे, डिसअपियर हो जाएंगे, ठीक है। उसके बाद यदि बात करें, जैसे कि मैंने आपको बताया, men generally lack of the necessary level of the prolactin to stimulate the stimulate the lactation, मतलब कि यदि जो प्रोलैक्टिन के आवश्यक स्तर है उसकी कमी होती है पुरुषों के अंदर, जिसके कारण ये क्या नहीं कर पाते, जो हमारा स्तनपान है वो नहीं करा सकते, ठीक है। तो ये क्या हो जाएंगे, इन फ्यूचर डिसअपियर हो जाएंगे। उसके बाद हमारा नेक्स्ट पार्ट है जो एट्थ वन है वो है हमारा अरेक्टर पिली मसल्स, ठीक है। तो ये क्या है, जो हमारा अरेक्टर पिली मसल्स है, ये मसल्स है मतलब कि एक तरीके से ये छोटी मांसपेशी है जो जानवरों के अंदर जो हमारा इंसुलेशन है उसके लिए प्रयोग होती है, या कह सकते हैं दूसरे को डराने के लिए, ठीक है। जब जानवर यूज करते हैं, जैसे उनके फर आ जाते हैं ना बाहर, डर, जब बहुत ज़्यादा फ्राइटेंट होते हैं वो उस टाइम पे, ठीक है, तो डराने के लिए यूज हुआ करता था, जिसे हम आज बोलते हैं ना हमारे रोंगटे खड़े हो गए इस मूवी को देखने के बाद, इमोशनली होने के बाद, ठीक है, तो उसे ही बोलते थे हम जानवरों के लेवल पे क्या, फर, ठीक है। तो जैसा कि आप देख सकते हो मनुष्य के अंदर भी ये, ये वाली मसल्स पाई जाती है जब बहुत ज़्यादा डरा हुआ हो, फ्राइटेंड हो, या फिर हमारा बहुत ज़्यादा शॉक्ड हो, ठीक है, तब बहुत ज़्यादा इमेज हो तब, या कह सकते हैं हम जब हम ठंड के मौसम में देखते हैं ना बहुत ज़्यादा सर्दी लग रही है, उस टाइम पे भी ये रुआसा सा हमारा आ जाता है, जो फर है वो हमारे ये वाली मसल्स एक्टिव हो जाती हैं, ठीक है। लेकिन इसका यूज नहीं है क्योंकि हम डिफरेंट डिफरेंट टाइप के क्लोथ में हम वुलन क्लोथ या कह सकते हैं जैकेट वगैरह, लेदर जैकेट वगैरह, स्वेटर वगैरह पहनना स्टार्ट कर देंगे, तो ये क्या होगा, आफ्टर सम जनरेशन ये वाली जो मसल्स है ये भी हमारी क्या हो जाएगी, डिसअपियर होने वाली है, ठीक है। तो ये भी हमने देखा। उसके बाद हमारा नेक्स्ट पार्ट है APPENDIX. इसके दर्द को, दर्द से तो बहुत से ह्यूमन बीइंग हमारे परिचित होंगे, ठीक है। APPENDIX जिसे हिंदी में हम क्या बोलते हैं, अनुबंध। बात करें APPENDIX की, तो APPENDIX क्या होता है, ये जो हमारी लार्ज इंटेस्टाइन है, मतलब कि जो हमारी बड़ी आंत है, उसके बाहर एक ट्यूब लाइक स्ट्रक्चर होती है, ठीक है, जैसा कि आप देख सकते हो पिक्चर के अंदर, ठीक है। तो इसका काम क्या था, पहले जो हमारा प्राचीन ह्यूमन बीइंग था, जो हमारा एंशिएंट ह्यूमन बीइंग था, प्राचीन मानव था, वो इसका पाचन जो पेड़ पौधे वनस्पतियां उन्हें उनके अंदर जो सेलुलोज पाया जाता है, ठीक है, उसके पाचन के लिए प्रयोग करता था। लेकिन आज क्योंकि हम खाना पका कर खाते हैं, ठीक है, तो डायरेक्ट हमें सेलुलोज का पाचन करने की इतनी रिक्वायरमेंट नहीं होती, इस वजह से ये पहले ही क्या हो चुका है, विलुप्त हो चुका है, बहुत से मतलब कि लगभग most of the human being में से ये गायब हो चुका है। लेकिन अभी भी कुछ परसेंटेज के अंदर ये पाया जाता है और हो सकता है ये यूजफुल रहे, ठीक है। लेकिन अभी की देखते हुए जिस तरीके से ये सबके अंदर से डिसअपियर हो रहा है, ठीक है, तो ये हमारा पार्ट हो सकता है जो हमारा in future after some generation क्या हो जाएगा, डिसअपियर हो जाएगा, ठीक है। इससे हमें ये भी पता चलता है कि जो हमारा ह्यूमन बीइंग था वो हमारा शाकाहारी भी था, ठीक है। उसके बाद हमारा नेक्स्ट पार्ट है, यदि बात करें इसी में APPENDIX, तो इसका क्या होता है, इसका हम क्योंकि आज के जनरेशन जो जनरेशन है उसके लिए इतना यूजफुल है नहीं, तो हम क्या करा देते हैं इसका, तो हम इसका एक तरीके से सर्जरी करा देते हैं और निकाल देते हैं अपनी बॉडी के पार्ट से। तो कुछ रिसर्च से पता चला है कि इसका इन फ्यूचर यूज भी हो सकता है, ठीक है। यदि बात करें इसकी, तो जैसा कि मैंने बताया ये एक नैरो मसल्स होती है, ठीक है, जो हमारी लार्ज इंटेस्टाइन के पास पाई जाती है। जब इसका पेन होता है बहुत असहनीय होता है, ठीक है, इस वजह से इसे क्या करते हैं हम, जो APPENDIX पेन है इसकी वजह से इसे क्या निकलवा देते हैं बॉडी के पार्ट, मतलब कि बॉडी के पार्ट का जो हिस्सा है APPENDIX वाला उसे हम बाहर कर देते हैं, ठीक है, ऑपरेशन के जरिए। जो जो ऑपरेशन कराते हैं, जो सर्जरी कराते हैं, उसे बोलते हैं हम लेप्रोस्कोपिक सर्जरी, जो कि आठ मिनट में हो जाती है, ठीक है। आठ मिनट के अंदर APPENDIX को, आपके अनुबंध को बाहर निकाल दिया जाएगा, उसके बाद आपको APPENDIX का पेन नहीं होगा, ठीक है। उसके बाद नेक्स्ट पार्ट है हमारा THIRTEENTH RIB, जो हमारी तेरहवीं पसली है। वैसे तो ये मनुष्य के अंदर नहीं पाई जाती है, ठीक है, जो मनुष्य के जिसे हम पूर्वज मानते हैं, ठीक है, मतलब पूर्वज मानते हैं ना हमारे जो ये चिंपैंजी वगैरह हैं, उनके अंदर ये THIRTEENTH RIB पाई जाती है। कुछ परसेंटेज हमारे ह्यूमन बीइंग भी हैं, मनुष्य भी हैं, जिसके अंदर ये THIRTEENTH RIB पाई जाती है, ठीक है। जैसा कि हम जानते हैं रिब कितनी होती है, पसलियां की पेयर कितनी होती हैं मनुष्य के अंदर, वो बारह पेयर होती हैं, ठीक है। लेकिन ये THIRTEENTH RIB भी किसी किसी मनुष्य के अंदर पाई जाती है, मतलब लगभग eight percent of people have an extra one, जो कि चिंपैंजी में पाई जाती है, या फिर ह्यूमन बीइंग आठ परसेंट जो मनुष्य हैं उसके अंदर ये THIRTEENTH RIB भी पाई जाती है, ठीक है। बात करें जो ट्वेल्व रिब है, जैसा कि मैंने स्केलेटन सिस्टम के अंदर भी आपको डिटेल में समझाया था कि हमारी रिब्स जो पेयर है हमारी ट्वेल्व पेयर, उसके अंदर जो सेवन पेयर है वो होती है ट्रू रिब्स, क्योंकि वो अलग अलग कनेक्ट होती है एक दूसरे से, जैसा कि आप देख सकते हो पिक्चर के अंदर। यदि बात करें उसके नीचे जो तीन रिब्स हैं वो एक से ही कनेक्ट हैं, तो इसका मतलब उन्हें बोलते हैं फॉल्स रिब। उसके बाद दो रिब्स हमारी ऐसी होती हैं पेयर जो कनेक्ट ही नहीं है, फ्लोटिंग रिब्स हैं, जैसे हमारे जो सरीसृप है सांप के अंदर पाई जाती है ना फ्लोटिंग रिब्स दो सौ से लेकर चार सौ तक, क्योंकि वो कोई भी जानवर कुछ भी जो भी अपने अंदर लेते हैं उसे निगल लेते हैं, तो एक्सपेंड करने की भी जगह होनी चाहिए, तो वहां फ्लोटिंग रिब्स की जो संख्या है वो बहुत ज्यादा होती है सरीसृप के अंदर, सांप वगैरह के अंदर, ठीक है। तो हमारे अंदर फ्लोटिंग रिब्स होती है दो, लेकिन किसी किसी मनुष्य के अंदर एक एक्स्ट्रा वन होती है जिसे हम THIRTEENTH RIB के नाम के जान, नाम से जानते हैं, जो कि अभी बानवे परसेंट मनुष्य में पहले से ही डिसअपियर हो चुकी है। तो इन फ्यूचर क्या हो जाएगी आफ्टर सम जनरेशन, ये भी डिसअपियर हो जाएगी, ठीक है। उसके बाद बात करें ट्वेल्व रिब्स की जगह हमारी थर्टीन रिब्स होती हैं, ये डिसअपियर हो गई। उसके बाद हम नेक्स्ट पार्ट पे चलते हैं। नेक्स्ट है हमारा फिफ्थ वन, वो है COCCYX। हम एल्बम की बात नहीं कर रहे ना किसी हॉलीवुड मूवी की, हम बात करें COCCYX मतलब कि जिसे हम एक नाम से और जानते हैं टेलबोन, ठीक है। टेलबोन ये मान सकते हो आप, ये अवशेषी अंग है हमारी पूंछ का, जो, जो हमारा प्राचीन मानव था उसके अंदर पूंछ पाई जाती थी, वो भी एक आज डिसअपियर हो चुकी है, अवशेषी अंग हो चुकी है, क्योंकि हम उसका प्रयोग नहीं करते थे, ठीक है। तो ये उसी का अवशेषी अंग है जो कि आज भी सौ से ज्यादा चाइल्ड्स के अंदर पाया जाता है, ठीक है। इसे टेलबोन के नाम से जानते हैं COCCYX को ही, ठीक है। तो बच्चों के अंदर पाया जाता है, मतलब अब भी डॉक्यूमेंटेड केस है हमारे सौ से ज्यादा जिनके अंदर ये वाला अवशेषी अंग देखा गया है। उसके बाद बात करें क्या है इसका purpose, what is the purpose of the tailbone, तो इसका पर्पस क्या है, नन, मतलब इसका हमारी बॉडी के अंदर अभी कोई पर्पस नहीं है। यदि बात करें पहले, तो पहले क्या पर्पस था, यदि बात करें तो ये हमें सपोर्ट प्रोवाइड करता था, मतलब कि यदि बात करें हम बैठे हैं तो पीछे झुकते हैं या खुद को जो हमारा, जो हम सीधे बैठते हैं लीन होके, तो उसमें से ये सपोर्ट प्रोवाइड करता था। लेकिन आफ्टर सम जनरेशन ये हमारा क्या हो जाएगा, डिसअपियर हो जाएगा, इसका कोई पर्पस नहीं होगा, नो फंक्शन, ठीक है। उसके बाद बात करें नेक्स्ट पार्ट की, तो नेक्स्ट हमारा फोर्थ वन है, वो है हमारा Third eyelid, जिसे बोलते हैं हम तीसरी पलक, ठीक है। जो जिसकी लोकेशन क्या है, जो हमारी तीसरी पलक है वो यहाँ पाई जाती है। पहले ये ह्यूमन बीइंग के अंदर थोड़ा बड़ा होता था, ठीक है, लेकिन धीरे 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 इसका यूज कम हो गया, ठीक है। आज तो हम इसका बस इतना यूज करते हैं, यदि कोई इंसेक्ट्स हमारे अंदर गिर गया या कोई भी गार्बेज हमारी आंख के अंदर गिरा है तो उसे हम मीड़ने के बाद, आंख मीड़ने के बाद बाहर कर देते हैं साइड से। तो जहां साइड से हम साइड में लाके उसे बाहर करते हैं ना, तो उसे बोलते हैं हम तीसरी पलक, Third eyelid, ठीक है। तो जैसे जैसे इसका साइज कम होता जा रहा है, उससे लगता है कि आफ्टर सम जनरेशन ये क्या हो जाएगा, हमारा डिसअपियर हो जाएगा, जो हमारी तीसरी पलक है, ठीक है। वैसे तो इसका कोई काम है नहीं, लेकिन वही है कि मेम्ब्रेन लाइक स्ट्रक्चर है हमारा। क्या होता है, जो भी डस्ट पार्टिकल है उसे हमारे आंख से बाहर निकालने का काम करता है। ये जानवरों के अंदर भी पाया जाता है, जानवरों के अंदर थोड़ा बड़े साइज में पाया जाता है, आप देख सकते हो, ठीक है। उसके बाद बात करें नेक्स्ट पार्ट, तो नेक्स्ट पार्ट हमारा थर्ड वन है DARWIN'S POINT। तो DARWIN'S POINT की बात करें तो ये जो डार्विन का बिंदु है, ये हमारा ये कान के ऊपर की तरफ एक कर्व, कर्व टाइप का स्ट्रक्चर, थोड़ा छोटा सा बिंदु पाया जाता है, ठीक है, जो कि जो हमारा प्राचीन मानव था उसके अंदर दूर की वॉइस सुनने के लिए, जो हमारे EXTRINSIC साउंड है उसे सुनने के लिए प्रयोग हुआ करता होगा। लेकिन आज का मनुष्य क्योंकि वो different type type different different type क्या करता है, हमारा ईयर मफ का यूज करता है, ईयरफोन्स का यूज करता है, ठीक है। तो आज के मनुष्य को तो इसकी रिक्वायरमेंट है नहीं, तो ये क्या हो जाएगा आफ्टर सम टाइम, ये भी क्या हो जाएगा डिसअपियर, क्योंकि जानवरों में पाया जाता है ये, मनुष्य में पहले ही क्या हो चुका है, डिसअपियर हो चुका है। देखें उसके बाद हमारा नेक्स्ट DARWIN'S POINT हमने डिस्कस कर लिया। उसके बाद हमारा नेक्स्ट पॉइंट है, यदि बात करें DARWIN'S POINTS में तो ये लोकेशन आप देख सकते हो, मतलब कि स्मॉल फोल्डेड पॉइंट है, skins toward to top of the each ear that is occasionally found in modern human. मतलब आज का जो ह्यूमन बीइंग है उसके अंदर बहुत ही रेयर है कि ये पाया जाता है। आज के ह्यूमन बीइंग की बात करें तो 10% पीपल हैव दिस, मतलब कि 10% पीपल जो ह्यूमन बीइंग है वो ही रखते हैं, और ये हमें पास से मिलता है, मतलब कि हमारी जो पेरेंट्स थे या हमारी जो प्रीवियस जनरेशन है उनसे हमें ये मिला है। ये जीन के द-, जरिए आता है, जो हमारा जीन ट्रांसफॉर्मेशन है ना, इसके लिए हमारे जीन रेस्पॉन्सिबल है, आरएनए डीएनए ये रेस्पॉन्सिबल होते हैं इसके लिए, ठीक है। उसके बाद बात करें हम अपना सेकंड वन, मतलब कि SUBCLAVIUS MUSCLES, जो कि हमारा जो क्लेविकल बोन है, मतलब कि जिसे हम ब्यूटी बोन के नाम से जानते हैं, मतलब कि सबक्लेवियस मांसपेशी उसी के पास पाई जाती है, मतलब कि हमारे शोल्डर से लेके हमारे पसली के पास इसका क्या होता है, अटैचमेंट होता है, जो हमारी रिब है, अपर रिब्स उसके अंदर, तो इसे बोलते हैं SUBCLAVIUS MUSCLES। जब इंसान हाथों के बल, पैरों के, पैरों के बल चलता होगा, चार पैरों के बल चलता था, उस टाइम पे इसकी रिक्वायरमेंट रही होगी, लेकिन अब तो कोई रिक्वायरमेंट इसकी है ही नहीं, तो इन फ्यूचर ये भी क्या हो जाएगी, हमारी गायब हो जाएगी, ठीक है। ये आप इसकी लोकेशन देख सकते हो, जो हमारी क्लेविकल बोन है, जो हमारी ब्यूटी बोन के नाम से जानते हैं जिसे हम, उसके पास में ही होती है, ये अटैच करती है हमारी जो रिब्स है, पसलियां और हमारा जो शोल्डर बोन है उसे, ठीक है। तो ये भी क्या होगी इन फ्यूचर हमारी गायब हो जाएगी, मतलब कि स्मॉल मसल्स है जो कि स्ट्रेचिंग के लिए यूज होती होगी, ठीक है। सम पीपल हैव वन, ठीक है, सम पीपल हैव नन और सम पीपल हैव टू, मतलब कि कुछ के पास ये एक पाई जाती है, कुछ के पास ये दोनों पाई जाती हैं और कुछ के पास ये पाई नहीं जाती मसल से, ठीक है। तो ये भी क्या है हमारी डिसअपियर हो जाएगी। उसके बाद आते हैं हमारे last one but last not least, ठीक है। तो बात करें हम टॉज, मतलब कि पैर की उंगलियों की। तो पैर की उंगलियों में यदि पैर की उंगलियों की बात करें तो पहले क्या था, पहले का मनुष्य क्या था, वो इक्वली सपोर्ट होता था पैर की उंगलियों के द्वारा भी और हमारे पूरे पैर के द्वारा। लेकिन अब क्या हुआ, आज का जो मनुष्य है वो इंटरनली शिफ्ट होता जा रहा है, ठीक है, अपने इनर पोर्शन पे शिफ्ट होता जा रहा है। तो इन फ्यूचर ऐसा हो सकता है कि आफ्टर सम जनरेशंस क्या होगा, हमारा जो उंगलियां हैं इनका कोई वर्क ही ना रहे, ठीक है, नो फंक्शन, मतलब कि ये क्या हो जाएंगी फिर, ये भी डिसअपियर हो जाएंगी, ठीक है। मतलब कि मोस्ट वंडर जो थिंग्स है वो यही है इन 15 के 15 पार्ट्स के अंदर, ठीक है। पहले क्या था, पहले हमारा जो वेट था वो जो हमारे टोज हैं वो और हमारा जो पूरा पैर है उस पर वेट शिफ्ट होता था, लेकिन आज का जो मनुष्य है वो अपना वेट शिफ्ट करता जा रहा है इनवर्ड, ठीक है, जिसके कारण क्या होगा आफ्टर सम जनरेशंस जो हमारी टोज हैं उनका जो वर्क है वो क्या हो जाएगा, पूरी तरीके से समाप्त हो जाएगा, ठीक है। तो ये भी क्या हो जाएंगे हमारे डिसअपियर हो जाएंगे, जिस तरीके से हम इस पे क्या हो रहे हैं, शिफ्ट हो रहे हैं अंदर की तरफ, ठीक है। तो ये हमारा लास्ट वन था जो इन फ्यूचर क्या हो जाएगा, हमारा डिसअपियर हो जाएगा। थोड़ा आश्चर्यजनक, आश्चर्यचकित भी था कि ये हमारा डिसअपियर हो जाएगा, लेकिन ऐसा, ऐसा देखा गया है बहुत सारी रिसर्च के द्वारा, क्योंकि हम पूरी तरीके से डिपेंड नहीं है अब उंगलियों पे, ठीक है। तो ऐसा भी पॉसिबल है, ठीक है। तो ये थे हमारे 15 पार्ट जो हमने इस वीडियो के अंदर डिस्कस करे, ठीक है। Thank you for watching, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो।